Hello students, मैं हूं tarsem jatain, welcome you all at jatainclasses। तो आज हम आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो लेक्चर लेकर आ गए हैं, जिसमें आज हम पढ़ने वाले हैं Organic Conversions के बारे में। देखिए आज हम बेसिकली Aliphatic Conversions पढ़ेंगे, जिसमें एरोमेटिक कन्वर्जन्स की बात बिल्कुल भी नहीं करेंगे हम, मतलब बेंजीन से रिलेटेड कन्वर्जन नहीं करने वाले। और मैं आपको बता दूं कि Organic Chemistry के सारे चैप्टर आज इस वीडियो लेक्चर में हम Revise करने वाले हैं। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो लेक्चर होने वाला है, बिल्कुल अच्छे से आपको क्लियर हो जाएंगी सारी चीजें, आपको बस एंड तक ये वीडियो लेक्चर देखना है। Let's start from the simplest hydrocarbon methane. कहां से स्टार्ट करते हैं बच्चे? मीथेन से। तो चलिए भाई, मीथेन में यदि मैं Cl2 sunlight डालता हूं, Cl2 sunlight, तो Cl2 sunlight का क्या काम होता है? हाइड्रोजन हटाना, क्लोरीन लगाना। तो यहां पर बन जाएगा हमारे पास CH3Cl, CH3Cl, clear है। अब CH3Cl में यदि मैं सोडियम डालता हूं यहां पर विद ड्राई ईथर, तो मेरे पास हो जाती है भाई वुर्ट्ज रिएक्शन। कौन सी रिएक्शन हो जाएगी? Wurtz reaction. और CH3 की आप कॉपी कर देंगे तो क्या आ जाएगा आपके पास? CH3 CH3 आ जाएगा। क्लियर है। अब CH3 CH3 जो है आपके पास, यदि आप इसमें दोबारा से Cl2 sunlight डालते हो तो आपके पास आ जाएगा बच्चे CH3 CH2 Cl। मतलब Cl2 sunlight का क्या काम है? हाइड्रोजन हटाना, क्लोरीन लगाना यहां पर। अब आपके पास आ गया CH3 CH2 Cl। सारी Reactions Revise करेंगे, टेंशन मत लीजिए, बारी बारी मजा आने वाला आपको बिल्कुल अच्छे से। अब देखिए एल्काइल हैलाइड बन गया है। क्या एल्काइल हैलाइड की केमिकल प्रॉपर्टीज आपको पता है? तो नहीं पता है तो देखिए, यदि मैं यहां पर KCN से रिएक्शन करवा देता हूं बच्चे, KCN से, तो क्या हो जाएगा यहां पर? जो CN पे नेगेटिव है ये इस कार्बन पे अटैक करेगा और क्लोरीन को हटा देगा, तो हमारे पास बन जाएगा CH3 CH2 CN बन जाएगा हमारे पास, CH3 CH2 CN। ठीक है, सारी रिएक्शन करेंगे बारी बारी, टेंशन मत लीजिए। यदि आप ये अल्काइल नाइट्राइल बन गया, नाइट्राइल, CN को नाइट्राइल बोलते हैं, इसकी आप कंप्लीट हाइड्रोलिसिस करवाते हो, H3O positive means hydrolysis, तो ये बन जाएगा कार्बोक्सिलिक एसिड, तो बन जाएगा CH3 CH2 COOH। क्या बन जाएगा? CH3 CH2 COOH हमारे पास बन जाएगा। मैं चेक कर लूं भाई, स्क्रीन से बाहर तो नहीं जा रहे। तो चलिए आप देखिए, कहीं से भी कोई भी रिएक्शन करवाने की कोशिश करिए, यहां से जो आपको रिएक्शन आती है बेसिकली। देखिए यदि मैं यहां पर CH3 CH2 Cl की रिएक्शन AgCN के साथ करवाता हूं बच्चे, AgCN, तो यहां पर नाइट्रोजन की साइड से ग्रुप लग जाएगा NC, तो बन जाएगा मेरे पास CH3 CH2 NC बन जाएगा। क्या बन जाएगा? CH3 CH2 NC। कोई और केमिकल प्रॉपर्टी देखिए, यहां पर कार्बोक्सिलिक एसिड बना हुआ है बच्चे, कार्बोक्सिलिक एसिड। कार्बोक्सिलिक एसिड में यदि मैं अमोनिया डालकर हीट करता हूं तो बच्चे मेरे पास बन जाएगा CH3 CH2 COOH, O N H four positive ये बन जाएगा, क्योंकि एन एच थ्री और एच मिलकर एन एच फोर बना लेंगे और यहां पर सी ओ ओ आ जाएगा। जब आप इसको फर्दर हीट करते हो बच्चे तो आपके पास बन जाएगा C H three C H two C O N H two, means amide बन जाएगा, अमाइड क्या बन जाएगा, अमाइड। और यहां से क्या बाहर हो जाएगी, अमोनिया बाहर हो जाएगी और हमारे पास क्या बन जाएगा, अमाइड। ठीक है, नोट अमोनिया, वाटर बाहर हो जाएगा, माइनस ऑफ वाटर। देखते रहिए, सारी रिएक्शन करेंगे हम बारी बारी यहाँ पर। और कुछ कोई रिएक्शन याद आ रही है आपको तो देखिए यहाँ पर आपको आ रही होगी याद, याद रिएक्शन आपके पास, होपमैन ब्रोमोमाइड डिग्रेडेशन रिएक्शन। देखो अमाइड है ना, तो इसमें B R two K O H डाल दो, B R two K O H, तो क्या हो जाएगा, ये सी ओ उड़ जाएगा, तो यहां पर बन जाएगा C H three C H two N H two, ये बन जाएगा हमारे पास। क्लियर है? हाँ जी सर बिल्कुल क्लियर है। अरे ये तो इथाइल अमीन है, सारी रिएक्शन Revise करवा रहा हूं, आप धीरे धीरे रिमाइंड करते रहिए सारी रिएक्शंस को। इथाइल अमीन में यदि आप क्या करते हो, N A N O two H C L डालते हो, N A N O two H C L, तो बनना तो चाहिए था यहां पर diazonium salt, but diazonium salt नहीं बनेगा, यहां पर बन जाएगी बच्चे alcohol, C H three C H two O H, क्या बन जाएगी, अल्कोहल बन जाएगी। क्लियर है? हाँ जी सर बिल्कुल क्लियर है। और अल्कोहल को जब आप के एम एन ओ फोर में डालते हो तो अल्कोहल का कंप्लीट ऑक्सीजन ऑक्सीडेशन हो जाएगा, तो ये बन जाएगा दोबारा से कार्बोक्सिलिक एसिड। अरे सर ये तो अजीब हो गया, देखो यहां तो तीन कार्बन का कार्बोक्सिलिक एसिड था, लेकिन यहां पर कितने कार्बन का कार्बोक्सिलिक एसिड आ गया है, दो कार्बन का कार्बोक्सिलिक एसिड हमारे पास आ गया है। चलिए और कहीं से कोई रिएक्शन आपको ध्यान में आ रही हो तो भाई सोचते रहिए यहीं से। C H three C H two C N है आपके पास, यदि आप इसकी रिडक्शन करवाते हो बच्चे, क्या करवाते हो, रिडक्शन किसके साथ, एच टू निकल के साथ, एच टू निकल, तो ये बन जाएगा अमीन, C H three C H two C H two N H two बच्चे क्या बन जाएगा, ये अमीन बन जाएगा, अमीन, है ना। क्लियर है? हाँ जी सर बिल्कुल क्लियर है। और कोई रिएक्शन देखिए भाई, यहाँ पर कहीं एल्डिहाइड बन रहा है या कुछ बन रहा है, नहीं बन रहा, देखते रहिए देखते रहिए। इसकी भी बच्चे आप यदि रिडक्शन करवाते हो तो यहां पर सेकेंडरी अमीन बन जाएगी। देखो इस तरह से C H three C H two N H C H three क्या बन जाएगी, सेकेंडरी अमीन बन जाएगी हमारे पास। वही है एच टू निकल के साथ आप क्या करवाएंगे, इसकी रिडक्शन करवाएंगे। ठीक है, अच्छी बात है भाई। और देखिए कोई रिएक्शन आपको ध्यान में आ रही है नहीं आ रही? यस यस यस, सोचिए कहीं से कोई भी रिएक्शन ध्यान में आ सकती है, बिल्कुल। देखो यह है अल्कोहल बच्चे, प्राइमरी अल्कोहल। यदि आप इसमें पीसीसी डालते हो, पायरिडीनियम क्लोरोक्रोमेट डालते हो, तो पीसीसी भी एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है, लेकिन वो प्राइमरी अल्कोहल का एल्डिहाइड बना देता है। तो ये कन्वर्ट हो जाएगा बच्चे एल्डिहाइड में, किसी में कन्वर्ट हो जाएगा? एल्डिहाइड में, C H three C H O बन जाएगा। क्लियर है? हाँ जी सर बिल्कुल क्लियर है। अरे अब तो एल्डिहाइड की केमिकल प्रॉपर्टी आती है आपको, यहां पर एल्डोल कंडेंसेशन करवा दूं मैं इसकी। एल्डोल कंडेंसेशन के लिए क्या डालना पड़ेगा मेरे को? डाइल्यूट NaOH डालना पड़ेगा, तो डाल दिया मैंने NaOH। तो इसकी एल्डोल कंडेंसेशन का प्रोडक्ट बनाओ, तो इसकी कितनी यूनिट लेनी पड़ेगी हमें? दो, ठीक है। तो एल्डोल कंडेंसेशन का प्रोडक्ट मैं डायरेक्ट बना रहा हूं मैं, देखिए C H three as it is, C H as it is, C H, इस O पे H भेज दो, इस O पे क्या भेज दोगे आप? H, तो बन जाएगा सी एच ओ एच, और दूसरा मॉलिक्यूल इसी का इसके साथ जोड़ दो तो C H two C H O, ये बन गया है एल्डोल। क्या बन गया बच्चे? एल्डोल। कोई और रिएक्शन देखिए भाई जो हो सकती है, जो आपको आती है, ध्यान में है, ठीक है, कहीं से भी हो सकती है, कोई रिएक्शन जरूरी नहीं कि यहीं से होगी, कहीं से भी रिएक्शन आप तोड़कर बना सकते हो। चलिए यहां से तोड़ रहा हूं मैं, इसकी रिएक्शन करवा रहा हूं मैं के ओ एच एक्वस के साथ बच्चे, K O H aqueous. K O H aqueous क्या करता था? हेलोजन हटाता था, ओ एच लगाता था, तो यहां पर Cl की जगह OH लग जाएगा बच्चे, C H three C H two O H बन जाएगा हमारे पास। क्या बात है सर। अब यदि आप C H three C H two O H में बच्चे ध्यान से सुन लीजिए, पी सी एल थ्री डालते हो, पी सी एल फाइव डालते हो, S O C L two डालते हो, तो इन सबका क्या काम है? OH हटाकर हेलोजन लगाना। तो यहां बन जाएगा C H three C H two C L बन जाएगा। क्या बन जाएगा? C H three C H two C L. इन सबका क्या काम है? OH हटाना, सी एल लगाना। क्लियर है? अब C H three C H two C L में यदि आप अल्कोहलिक के ओ एच डालते हो बच्चे, अल्कोहलिक के ओ एच, तो अल्कोहलिक के ओ एच क्या करेगा? यहां से सी एल, यहां से एच हटा देगा तो डबल बॉन्ड बना देगा, तो आपके पास बन जाएगा बच्चे C H two double bond C H two, ये बन जाएगा बच्चे आपके पास C H two double bond C H two. Sir ये तो मजा आ रहा है सर बिल्कुल, है ना। <coughs> कोई और रिएक्शन देखिए भाई, जो रिएक्शन आपको ध्यान में आ रही हो कि सर यहां से ये कर सकते हैं, यहां से ये कर सकते हैं, यहां से ये कर सकते हैं, let me know the reaction. आप इसकी दोबारा से वुड्स रिएक्शन करवा सकते हो। कौन सी रिएक्शन? वुड्स। Na dry ether में डाल दीजिए इसको, Na dry ether में, तो इसकी कॉपी हो जाएगी, तो बन जाएगा C H three C H two C H two C H three, ये बन जाएगा ब्यूटेन। क्या बन जाएगा बच्चे यहां पर? ब्यूटेन बन जाएगा। क्लियर है? तो करिए स्टूडेंट्स रिएक्शन, कोई भी रिएक्शन हो सकती है। चलिए भाई यहाँ पर साइनाइड दिखाई दे रहा है आपको, मैं करवाता हूं फिर आप लोग तो नहीं करने वाले, दिख गया मेरे को। ये रहा साइनाइड। साइनाइड में आप स्टीफन रिडक्शन करवा सकते हो बच्चे, स्टीफन रिडक्शन। स्टीफन रिडक्शन के लिए आपको क्या डालना पड़ता है? S N C L two H C L, और फिर क्या कर दोगे आप? हाइड्रोलिसिस कर दोगे। स्टीफन रिडक्शन क्या करती है? सी एन हटाकर उसकी जगह सी एच ओ लगा देती है बच्चे, तो यहां पर आ जाएगा C H three C H two C H O aldehyde बन जाएगा। क्या बन जाएगा? एल्डिहाइड। क्लियर है? हाँ जी सर बिल्कुल क्लियर है। अरे एल्डिहाइड की आप एल्केन बना सकते हो आसानी से। क्या बना सकते हो? एल्केन। कैसे बनेगी एल्केन? आप उसकी क्लीमेंजन रिडक्शन रिएक्शन करवा दिए। क्लीमेंजन मतलब Z N H G H C L के साथ, Z N H G H C L के साथ क्या करवा देंगे? क्लीमेंजन रिडक्शन। क्लीमेंजन क्या करेगी? इनकी तीन कार्बन है ना, तीन कार्बन की एल्केन बना देगी। ये लो एल्केन बन गई, C H three C H two C H three, क्या बन जाएगी? एल्केन। क्या बात है भाई, क्या बात है। मैं आपको कहां लेकर जा रहा हूं आपको अभी तुरंत पता लग जाएगा। एक और रिएक्शन होती है एल्डिहाइड से जो एल्केन बनाती है, वो होती है वोल्फ किश्नर रिडक्शन। क्या होती है? Wolff Kishner reduction. उसमें क्या डालते हैं आप? हाइड्रोजन डालोगे पहले तो N H two N H two, second step में आप क्या डाल दोगे? K O H। First step में हाइड्रोजन, सेकंड स्टेप में KOH, दोनों का प्रोडक्ट चाहे क्लीमेंजन हो चाहे वोल्फ किश्नर हो, प्रोडक्ट यही आएगा दोनों रिएक्शंस का। क्लियर है? हाँ जी सर। अब इसको ले जाओ बच्चे Cl2 sunlight में। Cl2 sunlight क्या करेगी? हाइड्रोजन हटाएगी, Cl लगाएगी। लेकिन यहां पर तो ये हाइड्रोजन भी हट सकती है, ये भी, लेकिन आप बीच वाली हाइड्रोजन हटाएंगे क्योंकि बीच वाला फ्री रेडिकल स्टेबल होता है। तो यहां पर बन जाएगा C H three C H C L single bond C H three, ये बन जाएगा आपके पास बच्चे। बीच वाले कार्बन की जगह क्या लग जाएगी? क्लोरीन। क्या लग जाएगी? क्लोरीन। क्लियर है? अच्छी बात है। मैं कहां लेकर जा रहा हूं आपको पता लग जाएगा अभी। KOH एक्वस डाल देता हूं मैं इसमें, KOH aqueous, तो Cl हटक कर क्या लग जाएगा? OH, तो बन जाएगा C H three C H O H single bond C H three. बच्चे ये सेकेंडरी अल्कोहल है। कौन सी है? Secondary alcohol. Secondary alcohol का जब भी आप ऑक्सीडेशन करवाते हो K M N O four के साथ, इधर कर देता हूं मैं, थोड़ा सा स्पेस कम है, किसके साथ ऑक्सीडेशन करवाते हो? K M N O four का, तो सेकेंडरी अल्कोहल का ऑक्सीडेशन होने पर कीटोन बनता है, तो इसका बन जाएगा कीटोन। तो आंसर आ जाएगा C H three C O C H three आ जाएगा बच्चे आपके पास कीटोन। क्लियर है? हाँ जी सर बिल्कुल क्लियर है। यहां पर यदि आप अल्कोहलिक KOH डालते हो बच्चे, अल्कोहलिक KOH, तो Cl हट जाएगी और आस पड़ोस से हाइड्रोजन, तो यहां पर बन जाएगा आपके पास alkene C H three C H double bond C H two. क्या जाएगा? C H three C H double bond C H two. ठीक है। अब बच्चे यदि आप इसमें HBr डालते हो, HBr, तो मार्कोनी रूल लगेगा। मार्कोनी, मार्कोनी रूल क्या कहता है? Negative part double bonded carbon में से उस कार्बन पे लगेगा जहां थोड़ी हाइड्रोजन है, यहां एक ही हाइड्रोजन है तो यहां Br लगेगा, यहां H लगेगा, तो बन जाएगा आपके पास C H three C H, यहां लग जाएगा Br और ये बन जाएगा बच्चे सी एच थ्री। ठीक है। लेकिन आप इसी में यदि HBr डालते हो विद परऑक्साइड, किसके साथ? परऑक्साइड के साथ, तो लगेगा एंटी मार्कोनी रूल, और एंटी मार्कोनी रूल लगते ही बन जाएगा C H three C H two C H two B R. क्या बन जाएगा? C H three C H two C H two B R. Clear है? हाँ जी सर बिल्कुल क्लियर है।
अरे भाई आप इसकी रिएक्शन के आई के साथ करवा दीजिए, फिनकलस्टीन रिएक्शन हो जाएगी बच्चे, फिनकलस्टीन रिएक्शन। अब बी आर की जगह आयोडीन लग जाएगी एसीटोन की प्रेजेंस में, एसीटोन, बी आर की जगह आयोडीन, तो क्या बन जाएगा C H three C H two C H two iodine, Finkelstein reaction हो जाएगी। आप इसी के अंदर स्वार्ट्ज रिएक्शन भी करवा सकते हो। स्वार्ट्ज रिएक्शन के लिए आपको क्या डालना पड़ेगा बच्चे, यहां पर ए जी एफ सिल्वर फ्लोराइड, तो अब की बार ब्रोमीन की जगह फ्लोरीन लग जाएगी, तो बन जाएगा आपके पास C H three C H two C H two F, that is fluorine लग जाएगी आपके पास। यहां पर क्या लग जाएगी बच्चे, फ्लोरीन। क्लियर है? चलिए भैया आप फिर रुक गए हम आकर। चलिए कोई और देखिए कहीं से ढूंढिए, कोई भी रिएक्शन आपको यदि याद आ रही है तो जरूर करिए उसको। कार्बोक्सिलिक एसिड की जरूरत पड़ रही है भाई मेरे को कहीं ना कहीं पे। किसकी जरूरत पड़ रही है बच्चे, कार्बोक्सिलिक एसिड की, क्योंकि कार्बोक्सिलिक एसिड से मेरे को कोई रिएक्शन ध्यान में आ रही है अभी अभी। ये रही, ये रही, ये रहा कार्बोक्सिलिक एसिड। चलो कार्बोक्सिलिक एसिड में आप क्या डाल दीजिए, हेलोजन डाल दीजिए विद रेड फॉस्फोरस। किसके साथ, रेड फॉस्फोरस के साथ। तो हेल वोल्हार्ड जेलिंस्की रिएक्शन हो जाएगी एच वी जेड। तो ये जो अल्फा हाइड्रोजन आपको दिखाई दे रही है ये, ये हट जाएगी, इसकी जगह ब्रोमीन लग जाएगी, तो बन जाएगा C H two B R C O O H बच्चे, ये बन जाएगा आपके पास। ठीक है, क्लियर? हाँ जी सर बिल्कुल क्लियर है। और देखिए भाई, और देखिए जल्दी से, कार्बोक्सिलिक एसिड की केमिकल प्रॉपर्टी नहीं आती है आप लोगों को, भूल गए हो। <coughs> देखिए कहीं और से कोई और रिएक्शन बन रही है तो जरूर बनाइए भाई, सोचिए सोचिए कहां से क्या रिएक्शन हो सकती है। <clears throat> नेमिंग रिएक्शन पे आ जाइए ना, कहां आ जाइए, नेमिंग रिएक्शंस के ऊपर। हाँ भाई कार्बोक्सिलिक एसिड को पकड़ो दोबारा से, ये लो नेमिंग रिएक्शन पे आते हैं। इसमें डाल दो बच्चे SOCl2, क्या डाल दो, SOCl2। SOCl2 का क्या काम था, देखो यहां पर करा था हमने, OH हटाना Cl लगाना। तो ये जो OH दिख रही है ना, OH इसकी जगह Cl लग जाएगा, तो बच्चे बन जाएगा CH3COCl, एसिड क्लोराइड बन जाएगा। क्या बन जाएगा, एसिड क्लोराइड। अरे एसिड क्लोराइड से तो आप रोजनमंड रिएक्शन करवा सकते हो। रोजनमंड रिएक्शन वो कैसे बनेगी, इसमें H2 डालिए with palladium barium sulphate, palladium barium sulphate के साथ। देखो यहां से HCl बाहर हो जाएगा, यहां H लग जाएगा, तो बन जाएगा बच्चे aldehyde, CH3 C double bond O H, क्या बन जाएगा, एल्डिहाइड बन जाएगा एसिड क्लोराइड का। क्या बन जाएगा, एल्डिहाइड। ढूंढिए भाई कोई और रिएक्शन आपको याद आ रही है तो, सोचिए भाई सोचिए कोई रिएक्शन याद आ रही है तो आपको। ये रही अल्कोहल है भाई, इसमें यदि आप कंसंट्रेटेड H2SO4 डालते हो बच्चे, कंसंट्रेटेड H2SO4, तो डिहाइड्रेशन हो जाएगी, पानी बाहर हो जाएगा यहां से, OH यहां से, H यहां से, तो पानी बाहर, तो बन जाएगा आपके पास CH2 double bond CH2। क्या बन जाएगा, CH2 double bond CH2। Alcohol है तो इसमें आप डालिए HCl, क्या डालिए? HCl with zinc chloride. किसके साथ डालेंगे बच्चे? HCl with zinc chloride. यदि आप HCl डालते हो तो कौन सी रिएक्शन होगी? Let me know, बताइए भाई क्या हो जाएगा। यस यस, बताइए बताइए। ये ग्रूज प्रोसेस होता है, ग्रूज प्रोसेस। देखो यहां से H और यहां से OH, पानी बाहर, यहां क्लोरीन लग जाएगी तो बन जाएगा CH3 CH2 Cl। क्या बन जाएगा? CH3 CH2 Cl। Clear? अब अल्काइल हैलाइड है, इसमें यदि आप KNO2 डालते हो बच्चे, KNO2, तो Cl की जगह ONO लग जाएगा। क्या लग जाएगा? Cl की जगह ONO, ONO, nucleophilic substitution reaction हो जाएगी। यदि इसमें आप AgNO2 डालते हो बच्चे, AgNO2, तो लग जाएगा NO2, N nitrogen की साइड से बॉन्ड बनेगा, नाइट्रोजन की साइड से क्या बनेगा? बॉन्ड बनेगा। ठीक है, ढूंढिए भाई कोई और रिएक्शन यदि आपको ध्यान में आ रही है तो। Yes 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 yes, hurry up hurry up, <coughs> ढूंढिए। अमाइड था कहीं पे, अमाइड, अमाइड की जरूरत पड़ रही है भाई। चलो देखते हैं इसको भी। ये एल्डिहाइड है भाई, एल्डिहाइड, एल्डिहाइड तो टोलन टेस्ट देते हैं, नहीं देते हैं? बिल्कुल देते हैं। तो टोलन टेस्ट की रिएक्शन करवा दो। तो टोलन रिएजेंट क्या होता है? AgNH3 twice positive, basic medium में OH नेगेटिव, तो इसका ऑक्सीडेशन हो जाएगा बच्चे, तो ये बन जाएगा CH3COO नेगेटिव, मतलब कार्बोक्सिलिक एसिड बन जाएगा जब इसका ऑक्सीडेशन हो जाएगा। किसका? एल्डिहाइड का। ठीक है, एल्डिहाइड। इस एसीटोन का भी कुछ यूज कर लो, इस एसीटोन का कुछ तो यूज कर लो। एसीटोन कहीं और है, देखो कहीं और नहीं है, नहीं दिखाई दे रहा। चलो भाई इसकी ओजोनोलिसिस करते हैं। CH2 double bond CH2 की क्या करते हैं? ओजोनोलिसिस। ओजोन के साथ रिएक्शन करवाकर जिंक के साथ क्या करेंगे? हीट करेंगे। ओजोनोलिसिस ऑफ एल्कीन्स। तो देखिए क्या बनेगा, डायरेक्ट प्रोडक्ट बनाना है, सिखा रहा हूं। इसको तोड़िए ऐसे, डबल बॉन्ड लगाइए, डबल ऑक्सीजन लगाइए, ऑक्सीजन लगाइए, तो क्या बन गया? HCHO, HCHO, aldehyde बन गए। तो दो एल्डिहाइड बन जाएंगे, HCHO के दो मॉलिक्यूल। ठीक है, ये क्या हो जाएगा हमारे पास? ओजोनोलिसिस बच्चे, क्या हो जाएगा? ओजोनोलिसिस। ठीक है भाई, मेरे को इसकी जरूरत पड़ी है, इसकी, इसकी जरूरत पड़ रही है, चलो यहीं कर देते हैं इसको। इसको मैं छोटा लिख देता हूं थोड़ा सा, CH3CO CH3। इसकी जरूरत पड़ रही है मेरे को, किसकी? इस एल्कीन की जरूरत पड़ रही है। यहां पर लिख देता हूं मैं परऑक्साइड, परऑक्साइड। इसकी क्या जरूरत पड़ रही है मैं आपको बता रहा हूं। मैं इसमें डालना चाहता हूं Cl2 सनलाइट। क्या डालना चाहता हूं? Cl2 सनलाइट. या मैं इसको क्या करना चाहता हूं, Cl2 के साथ डालकर हीट करना चाहता हूं क्लोरीन के साथ। तो इसमें क्लोरीन लगानी है आपको, लेकिन क्लोरीन कहां लगेगी? एलाइलिक कार्बन पे, डबल बॉन्डेड कार्बन से नेक्स्ट कार्बन पे क्लोरीन लगाओगे आप, तो यहां आंसर आएगा CH2Cl CH double bond CH2। तो ये आंसर आएगा यहां पे। ठीक है, अच्छी बात है भाई, अच्छी बात है। करिए याद, कोई रिएक्शन याद आ रही है तो आपको यहां से आगे क्या करें, सोचिए भाई सोचिए। चलिए भाई मैं कर रहा हूं फिर यहां से फिर से मैं इस एल्कीन को एक बार बाहर निकाल रहा हूं क्योंकि भीड़ में आ गई यहां पर, इसको बाहर निकाल लूं तो मेरे पास आ गई है alkene C H three C H double bond C H two. मैं यहां पर हाइड्रोबोरेशन ऑक्सीडेशन करवाना चाहता हूं, तो हाइड्रोबोरेशन, बोरेशन मतलब बोरेन डालना पड़ेगा आपको बी टू एच सिक्स पहले स्टेप में। सेकंड स्टेप में hydro, hydrogen peroxide H two O two डालोगे तो यहां पर अल्कोहल बन जाएगी भाई, अल्कोहल मतलब पानी जोड़ दो इसमें, पानी H यहां लगा दो, OH यहां, एंटी मार्कोनी रूल से पानी जोड़ दीजिए तो बन जाएगा C H three C H two C H two O H, ये बन जाएगा मेरे पास पानी। क्या बन जाएगा बच्चे? पानी बन जाएगा। चलिए भाई इसकी रिएक्शन करवा दीजिए एक्टिव मेटल के साथ, Na के साथ। तो Na क्या करेगा, यहां से हाइड्रोजन हटाकर Na लग जाएगा यहां पर, तो बन जाएगा C H three C H two C H two O negative Na positive. ठीक है, अब ये न्यूक्लियोफाइल है क्योंकि ऑक्सीजन पे नेगेटिव चार्ज है, तो इसकी रिएक्शन एल्काइल हैलाइड के साथ करवा दो, ये एल्काइल हैलाइड के साथ, तो ये नेगेटिव इस पे अटैक करेगा, क्लोरीन को भगा देगा, ईथर बन जाएगा बच्चे, ईथर, विलियमसन सिंथेसिस बोलते हैं इसको, विलियमसन सिंथेसिस। तो बन जाएगा मेरे पास प्रोडक्ट, देखिए कुछ इस तरह से C H three C H two C H two O single bond C H three, क्या बन जाएगा? ईथर, ईथर की फॉर्मेशन हो जाएगी। अब यदि ईथर आ गया है बच्चे तो इसकी रिएक्शन किसके साथ करवाओगे अब आप? एच आई के साथ। किसके साथ करवाओगे? एच आई के साथ। किसकी रिएक्शन करवाओगे आप? ईथर की रिएक्शन करवाओगे। तो बनाइए भाई ईथर के साथ रिएक्शन क्या करोगे, देखो तो ईथर के साथ जब भी रिएक्शन करानी हो और इस तरह का हो तो छोटे ग्रुप के साथ आयोडीन लगाएंगे, छोटे ग्रुप के साथ। हालांकि इसके अलग अलग केसेस भी होते हैं, तो आप JATAIN classes पे जाकर सर्च कर सकते हो ईथर के साथ रिएक्शन कैसे करेंगे एच आई। तो बन जाएगा C H three C H two C H two O H plus बन जाएगा सी एच थ्री आई, क्या लग जाएगा यहां पर बच्चे? आयोडीन लग जाएगा और ये बन जाएगी अल्कोहल। तो ये किसके साथ रिएक्शन है? एच आई के साथ रिएक्शन है, किसकी? ईथर की। भाई मेरे को एल्डिहाइड चाहिए, भाई एल्डिहाइड कहीं पर है, देखिए एल्डिहाइड है, ढूंढना ढूंढना भाई कहाँ है aldehyde, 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 ये रहा एल्डिहाइड। इसको उठाकर मैं, मैं यहां यूज कर रहा हूं भाई, मैं डायरेक्ट, या मैं बना भी सकता हूं एल्डिहाइड, यहीं से बना लेता हूं। ये लो पीसीसी डाल दूं मैं इसमें तो प्राइमरी अल्कोहल का ऑक्सीडेशन होने पर एल्डिहाइड बन जाएगा। तो C H three C H two C double bond O H, ये बन गया है एल्डिहाइड बच्चे। क्या बन गया है? एल्डिहाइड। सर एल्डिहाइड बनाने का क्या तात्पर्य है आपका? देखिए एल्डिहाइड बनाने का मेरा क्या तात्पर्य है सुन लीजिए। अब एल्डिहाइड की रिएक्शन नाइट्रोजन कंटेनिंग कंपाउंड के साथ आप करवा सकते हो, जैसे H two N O H के साथ करवा सकते हो, हाइड्रोक्सिल अमीन के साथ। तो करना क्या आपको मैं डायरेक्ट बता रहा हूं, प्रोडक्ट नहीं लिखूंगा मैं यहां पर। देखो यहां से बस एच टू एन में ना पानी लॉस करवा दोगे आप, देखो यहां से पानी, बस इसको इसके साथ जोड़ दोगे प्रोडक्ट आ जाएगा, ठीक है। हाइड्रोक्सिल अमीन के साथ क्या बना लेगा, ऑक्साइम। क्या बनाएगा, ऑक्साइम। अब चलिए आगे यहीं पर लिख कर दे रहा हूं मैं, हाइड्राजीन के साथ रिएक्शन हो जाएगी N H two N H two के साथ। तो फिर से देखिए बच्चे यहां से वाटर लॉस हो जाएगा, तो हाइड्राजीन के साथ रिएक्शन करके क्या बना लेगा, हाइड्राजोन। क्या बनेगा बच्चे, हाइड्राजोन बन जाएगा, ठीक है। सेमी कार्बाजाइड के साथ भी रिएक्शन हो जाती है और वो है N H two, that is N H C O N H two बच्चे, ठीक है। तो यहां से देखिए एच टू और यहां से ओ पानी लॉस हो जाएगा, तो सेमी कार्बाजाइड बन जाएगा, यहां से सेमी कार्बाजोन बन जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से आप नाइट्रोजन कंटेनिंग कंपाउंड के साथ भी यहां पर रिएक्शन करवा सकते हो वाटर के लॉस के साथ। कीटोन होगा तो वो भी सेम रिएक्शन शो करेगा, तो आपको घबराने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। तो यहां पर मैं प्रोडक्ट नहीं लिख रहा क्योंकि स्पेस कम है, मेरे को और भी रिएक्शन करवानी है। चलिए अच्छी बात है भाई, अच्छी बात है। प्राइमरी अमीन आपको दिख रही है कहीं पर, मिथाइल अमीन या इथाइल अमीन, प्राइमरी अमीन देखो कहीं पर है इसमें, ढूंढिए, है ये रही भाई, ये रही, ये रही, ये रही, ये रही, इससे छोटी नहीं है तो बड़ी अमीन है। चलो इसी से काम चलाते हैं। यदि आप प्राइमरी एलिफेटिक अमीन में बच्चे आप क्या डालते हो, chloroform C H C L three with K O H, chloroform डालते हो, क्या डालते हो, क्लोरोफॉर्म, तो वहां पर आइसोसाइनाइड बन जाता है, मतलब ये एनसी बन जाएगा, NH2 की जगह क्या आ जाएगा, एनसी। तो क्या बन जाएगा बच्चे, ये देखिए C H three C H two C H two N C आ जाएगा। इसको आइसोसाइनाइड टेस्ट बोलते हैं। क्या बोलते हैं, आइसोसाइनाइड टेस्ट बोला जाता है। अच्छी बात है। यदि भाई आप डबल बॉन्ड में, ये रहा डबल बॉन्ड में B R two C C L four डालते हो, B R two C C L four, तो एक ब्रोमीन यहां लग जाएगी, एक ब्रोमीन यहां लग जाएगी, तो बन जाएगा आपके पास C H two B R single bond C H two B R, ये बन जाएगा आपके पास, ठीक है। मतलब दोनों कार्बन पे दोनों ब्रोमीन लग जाएगी हमारे पास, ठीक है। देखिए भाई ढूंढिए कोई और रिएक्शन है या नहीं है। मेरा मन कर रहा है भाई हंस डीकर रिएक्शन करवाने का। कौन सी रिएक्शन करवाने का, हंस डीकर। तो आप पता कर सकते हो हंस डीकर के लिए इस बोर्ड पे फेवरेबल कंडीशंस कहां पर हैं, तो मैं बताता हूं आपको। हंस डीकर याद करो, हंस बरो तेरी चांदी हुई है, तो सिल्वर का सोल्ट चाहिए मेरे को, तो ये रहा कार्बोक्सिलिक एसिड, यहां से करूंगा मैं, तो इसको मैं इस स्पेस में लेकर आ रहा हूं भाई, यहां पर जगह दिखाई दे रही मेरे को, C H three C H two C O O H, इसमें मैंने डाल दिया बच्चे सिल्वर हाइड्रोक्साइड ए जी ओ एच, तो क्या बन जाएगा यहां से ओ एच और यहां से एच, पानी बाहर हो जाएगा, तो बन जाएगा salt C H three C H two C O O A G, ये आ गया सिल्वर का सोल्ट। अब हो सकती है हंस डी का रिएक्शन। हंस डी का रिएक्शन के लिए आपको क्या डालना पड़ेगा, बी आर टू बच्चे, क्या डालना पड़ेगा, बी आर टू। देखिए ए जी बी आर निकल जाएगा, सी ओ टू निकल जाएगी और यहाँ ब्रोमीन लग जाएगी, तो आंसर आ जाएगा C H three C H two B R, तो इथाइल ब्रोमाइड आंसर आ जाएगा, bromo ethane there will be answer आ जाएगा ब्रोमो इथेन। तो चलिए भाई स्टूडेंट्स चेक करिए यहाँ पर कोई और रिएक्शन आपको ध्यान में आ रही है जो आप कर सकते हो। चलिए मेरे को ध्यान में आ रहा है कहीं पर प्राइमरी अल्कोहल है क्या, देखिए ये रही। आप यहां पर हीटेड कॉपर टेस्ट कर सकते हो, कॉपर 573 केल्विन पे हीट करके इसमें डाल दीजिए, तो प्राइमरी अल्कोहल जब हीटेड कॉपर के साथ रिएक्ट करती है तो ये एल्डिहाइड बना लेती है। ठीक, क्या बना लेगी, एल्डिहाइड। तो मैं एल्डिहाइड को लिख रहा हूं कुछ इस तरह से, C H three C H O बच्चे बन जाएगा एल्डिहाइड। सेकेंडरी अल्कोहल देखिए कहीं पर है तो ये रही सेकेंडरी अल्कोहल, इसमें भी जब आप हीटेड कॉपर डालते हो तो ये बना लेगी कीटोन आपके पास, तो क्या बन जाएगा, C H three C O C H three बन जाएगा हमारे पास कीटोन। क्लियर। आइडोफॉर्म टेस्ट करते हैं भाई, आइडोफॉर्म टेस्ट। कहीं पर आइडोफॉर्म टेस्ट के लिए आपको कीटोन चाहिए जिसमें मिथाइल ग्रुप हो, तो है कहीं पर, ये रहा, एल्डिहाइड भी हो सकता है, कीटोन भी हो सकता है, कोई भी हो सकता है, तो ये रहा, ये आइडोफॉर्म टेस्ट देगा क्योंकि इसमें C H three C O group present है, C H three C O group. Iodoform test के लिए आपको क्या डालना पड़ता है, आयोडीन विद NaOH डालनी पड़ती है, आयोडीन विद NaOH। तो प्रोडक्ट कैसे बनाएंगे, देखिए इसमें से जो सी एच थ्री है ना, सी एच थ्री, इसकी आयोडोफॉर्म बना दो तो बन गई है सी एच आई थ्री बन गई है आयोडोफॉर्म। और जो एक कार्बन बच गया इसका कार्बोक्सिलिक एसिड बना दो, तो एक कार्बन वाला कार्बोक्सिलिक एसिड क्या होता है, एच सी ओ एच, लेकिन एच की जगह क्योंकि एन ए ओ एच पड़ा है तो हम क्या लगा देंगे, एन ए लगा देंगे। यहां पर क्या लगा देंगे, एन ए। तो ये क्या हो गया हमारे पास, आयोडोफॉर्म टेस्ट हो गया है। ठीक है, count for any other reaction जो आप कर सकते हैं यहां पर। इथेनॉल है कहीं पर, इथेनॉल देखिए इथेनॉल है क्या, ढूंढ लो, ये रही, ये रही इथेनॉल। भाई इथेनॉल को मैं बाहर निकाल रहा हूं, एक बार जरूरत पड़ रही है इस इथेनॉल की, तो देखते हैं। तो C H three C H two O H ethanol, यदि आप इसमें कॉन्सेंट्रेटेड H two S O four डालते हो 443 केल्विन पे, 443 केल्विन पे, तो यहां पर बनेगी alkene, C H two double bond C H two plus में बन जाएगा पानी। लेकिन यही कॉन्सेंट्रेटेड H two S O four आप 413 केल्विन पे डालते हो, 413 केल्विन पे, तो यहां पर बन जाएगा ईथर। तो क्या बन जाएगा यहां पर, C H three C H two O C H two C H three, इस तरह से क्या बन जाएगा हमारे पास, ईथर की फॉर्मेशन हो जाएगी।
तो सोचिए भैया Reactions कुछ और देखिए भैया, एस्ट्रिफिकेशन रिएक्शन करते हैं। चलिए क्या करते हैं, एस्टरीफिकेशन रिएक्शन। जब आप कार्बोक्सिलिक एसिड में अल्कोहल डालते हो तो मैं इसमें इथेनॉल डाल दूं, C H three C H two O H with H plus, मतलब एसिड के साथ। तो देखिए यहां से बच्चे वाटर लॉस हो जाएगा। क्या लॉस हो जाएगा यहां से, वाटर, ठीक है। तो ये बन जाएगा एस्टर। तो आंसर आ जाएगा C H three C H two C O O C H two C H three, ठीक है। इस तरह से क्या बन जाएगा, एस्टर। और ये रिएक्शन हो जाएगी हमारे पास esterification reaction. Sir Grignard reagent का यूज नहीं आया अभी तक कहीं पर भी, तो भाई ग्रिग्नार्ड रिएजेंट का यूज आएगा जहां पर आप एल्डिहाइड लोगे या कीटोन लोगे, वहां पर ग्रिग्नार्ड रिएजेंट रिएक्ट करेगा एल्डिहाइड और कीटोन के साथ। तो कहां पर है एल्डिहाइड, इसमें कहीं पर देखिए कहीं पर है क्या एल्डिहाइड, तो ये दिखाई दे रहा है मेरे को एल्डिहाइड यहां पे, ये रहा, ठीक है। तो इसको मैं दोबारा लिख रहा हूं थोड़ा सा मिटाकर यहां पर इसको, तो C H three C double bond O H, तो इसमें ग्रिग्नार्ड रिएजेंट डालें, तो ग्रिग्नार्ड रिएजेंट डाल दिया मैंने C H three M G B R, ठीक। तो क्या होगा देखो, ग्रिग्नार्ड रिएजेंट का तो मिथाइल ग्रुप है ना, मिथाइल ग्रुप ये यहां से जाकर इस पे अटैक करेगा, इस पे, और ओ नेगेटिव चला जाएगा ऊपर की तरफ। तो देखिए क्या बन जाएगा, C H three C O पे आ जाएगा negative, H as it is, देखिए एच एज इट इज, और इसी के साथ जुड़ जाएगा सी एच थ्री, जुड़ गया सी एच थ्री, और ओ के साथ जुड़ जाएगा एम जी बी आर, तो जुड़ जाएगा M G B R. Clear है। अब इसकी जब आप हाइड्रोलिसिस करवाओगे तो इस ओ की जगह बस एच लग जाएगा इस ओ के साथ, तो क्या बन जाएगा आपके पास C H three C H O H single bond C H three. कौन सी अल्कोहल मिलेगी आपको, सेकेंडरी अल्कोहल। तो याद रखिए एल्डिहाइड सेकेंडरी अल्कोहल देते हैं, लेकिन आप यदि कीटोन के साथ रिएक्शन करवाओगे तो बच्चे आपको टर्सरी अल्कोहल मिल जाएगी। रिएक्शन का जो प्रोसीडिंग है वो सेम होगी, इसी तरीके से रिएक्शन क्या करेगी, प्रोसीड करेगी। क्लियर है सर? बिल्कुल क्लियर है। <clears throat> भाई अल्काइल हैलाइड की रिएक्शन करवानी मेरे को अमोनिया के साथ, चलिए इसकी रिएक्शन करवाते हैं अमोनिया के साथ। तो अमोनिया होता है एन एच थ्री, तो मैंने H और एन एच टू को अलग करके लिख दिया है ताकि आपको दिख जाए कि यहां से एच सी एल रिलीज हो जाएगा। तो आंसर आ जाएगा आपके पास C H three C H two N H two means amine answer आ जाएगा, अमीन्स। क्या आएगा आंसर, अमीन्स। कोई और रिएक्शन देख लीजिए भैया आपको जो समझ में आ रही है तो यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर डिहाइड्रेशन करवा सकते हो आप, फिर से आप इसमें क्या डाल सकते हो, कंसंट्रेटेड एच टू एस ओ फोर, तो यहाँ से ओ एच, यहाँ से एच पानी बाहर हो जाएगा तो बन जाएगा C H three C H double bond C H two, alkene की फॉर्मेशन यहाँ पर हो जाएगी। अच्छी बात है। तो भाई देखिए कोई और रिएक्शन आपको ध्यान आ रही है तो यहाँ पर चलिए सोडा लाइम डिकार्बोक्सिलेशन रिएक्शन नहीं करी है हमने, चलिए कहां से करते हैं सोडा लाइम डिकार्बोक्सिलेशन, यहां से।
तो आपके पास C H three C O H है, इसमें आप पहले बेस डाल दीजिए एन ए ओ एच, तो क्या बन जाएगा बच्चे, यहां पर आ जाएगा C H three C O O N A, ठीक है, मतलब सोल्ट बन जाएगा। और जैसे ही आप इस सोल्ट के अंदर N A O H with C A O डालते हो, सोडा और लाइम, तो यहां से N A two C O three release हो जाएगा। देखो N A two C O three release हो जाएगा और ये जो एच है इस पे लग जाएगी तो बन जाएगा आपके पास मीथेन, मतलब कार्बन नंबर क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। भाई कैनिजारो रिएक्शन अभी तक हमने नहीं की है, इसमें नहीं आई है कैनिजारो रिएक्शन, क्योंकि ऐसा कोई एल्डिहाइड कीटोन हमारे पास इसमें आया ही नहीं है जिसमें अल्फा हाइड्रोजन नहीं हो। तो मैं यहां पर डायरेक्ट एग्जांपल बता रहा हूं उसका आपको। एच सी एच ओ क्या ऐसा एल्डिहाइड है जिसमें अल्फा हाइड्रोजन नहीं है? आप इसमें जब एन ए ओ एच डालते हो फिफ्टी परसेंट, मतलब strong N A O H, strong solution इसका, तो इसकी दो यूनिट होती हैं, एक का ऑक्सीडेशन कर दो, एक का क्या कर दोगे रिडक्शन। तो एक का ऑक्सीडेशन होगा तो क्या बन जाएगा, ये कार्बोक्सिलिक एसिड बन जाएगा, और दूसरी यूनिट का रिडक्शन करोगे तो ये क्या बन जाएगा बच्चे, मिथेनॉल बन जाएगा, मिथेनॉल। और इस तरह से हमारे पास कौन सी रिएक्शन हो जाएगी, कैनिजारो रिएक्शन हो जाएगी। तो I hope आपको ये सारी Reactions अच्छे से क्लियर हुई हैं। कन्वर्जन क्या है बच्चे, देखिए कन्वर्जन आपसे पूछ लेंगे कि मीथेन का आप क्या बनाइए, ये, ये प्रोपेन नाइट्राइल बनाइए, तो कैसे बनाओगे? देखो मीथेन का प्रोपेन नाइट्राइल, तो इसमें जो रिएक्शन है ना वो लिख, लिख दो, सी एल टू सनलाइट करवाओगे पहले, फिर ड्राई ईथर में डालोगे, फिर आप इसमें हेलोजन लगाओगे, के सी एन के साथ रिएक्शन कराओगे तो ये बन जाएगा। कन्वर्जन कुछ नहीं है, ये सारे प्रोडक्ट डायरेक्टली और इनडायरेक्टली मीथेन से बने हैं, चाहे आप खुद सोच लो। मैं कहूं कि आपको मीथेन से बनाना है बच्चे इथाइल आयोडाइड, क्या ये प्रोपाइल आयोडाइड बनाना है, तो कैसे बनाओगे, सोचो कैसे बनाओगे। तो ढूंढिए यहां से यहां तक का रास्ता कहां से होता हुआ आता है। देखिए इस तरह से कहां से आएंगे हम, इस तरह से आते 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 यहां से आते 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 देखो यहां आ गए। यही तो कन्वर्जन है। क्या है यही कन्वर्जन। मोस्ट इंपॉर्टेंट जो बात है, आप कन्वर्जन तभी कर पाएंगे जब आपको केमिकल Reactions याद होंगी। यदि आपको केमिकल Reactions याद नहीं है तो आप कन्वर्जन नहीं कर पाएंगे। ऐसे ही और amazing videos के लिए आप हमारे चैनल को Subscribe कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आपको नई videos की जानकारी जल्दी से मिल सके। और देखते रहें JATAIN classes।